नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप और आपके साथ हूं मैं Kavendra Chauhan. वक्त हो चुका है uttar pradesh के खास बुलेटिन अपना uttar pradesh का। तो चलिए खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं। uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को विपक्षी दलों पर करारा प्रहार किया है और कहा कि सपा सरकार में हिंदुओं पर झूठे मुकदमे दर्ज होते थे, राम भक्तों पर गोली चलवाई जाती थी और आतंकवादियों की आरती उतारी जाती थी। भारतीय जनता पार्टी के पिछड़ा मोर्चा द्वारा आज आयोजित सामाजिक प्रतिनिधि सम्मेलन में चौहान समाज के लोगों को संबोधित करते हुए योगी ने कहा, हमारी सरकार बनी तो सबसे पहला काम किसानों की कर्ज माफी का हुआ, लेकिन दो हज़ार बारह में सपा की सरकार का सबसे पहला निर्णय आतंकवादियों से मुकदमा वापस लेने का था। दर्शकों, पेट्रोल और डीजल की कीमतों पर बेतुका बयान देकर योगी सरकार में मंत्री उपेंद्र तिवारी विरोधी दलों के निशाने पर आ गए हैं। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने उपेंद्र तिवारी के बयान को लेकर जोरदार तंज कसा है। अखिलेश ने शुक्रवार को एक ट्वीट कर उपेंद्र तिवारी को आड़े हाथ लिया। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष ओ पी राजभर ने भी मंत्री के बयान को लेकर निशाना साधा है। अखिलेश यादव ने कहा कि यू पी के भाजपाई मंत्री जी ने कहा है कि महंगे पेट्रोल से आम जनता को फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि पचानवे प्रतिशत जनता को पेट्रोल की जरूरत नहीं है। अब मंत्री जी को भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि जनता उनको पैदल कर देगी। सच्चाई तो यह है कि पचानवे प्रतिशत जनता को भाजपा की अब जरूरत नहीं है। अखिलेश ने यह भी पूछा कि क्या थार में तो डीजल पड़ता है क्या? तो अखिलेश यादव ने आज मंत्री को आड़े हाथे लेते हुए तमाम बयानात दिए। उन्होंने साथ ही कहा है कि जो थार गाड़ी चलाई गई थी उसमें तो डीजल पड़ता है ना। uttar pradesh विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस शनिवार को प्रतिज्ञा यात्रा शुरू करने जा रही है। कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव और प्रदेश प्रभारी प्रियंका गांधी वाड्रा शनिवार को बाराबंकी की जैदपुर विधानसभा क्षेत्र के हरख इंटर कॉलेज में प्रतिज्ञा यात्रा को हरी झंडी दिखाकर उसको रवाना करेंगे। साथ ही वो एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। इस दौरान उनके साथ कांग्रेस के बड़े नेता मौजूद रहेंगे।
देखिए, प्रतिज्ञा यात्रा uttar pradesh में कई जगह से, अनेक जगह से निकल रही है और आ, जो बुंदेलखंड की तरफ जानी है वो प्रतिज्ञा यात्रा बाराबंकी से स्टार्ट होनी है। तो यहाँ बाराबंकी की प्रतिज्ञा यात्रा को स्टार्ट करने के लिए प्रियंका जी यहाँ आ रही हैं और बड़ी जनसभा हरक में जो इंटर कॉलेज का ग्राउंड है उसमें होना प्रस्तावित है। और ये हम लोगों के लिए बड़े सौभाग्य की बात है कि बाराबंकी से इस प्रतिज्ञा यात्रा की शुरुआत हो रही है और वो उनके साथ में अन्य लोग भी, प्रदेश अध्यक्ष हैं, C L P leader Mona Mishra ji हैं, तो काफ़ी लोग यहाँ पर आएंगे। तो ये बाराबंकी के लिए भी सौभाग्य की बात है कि प्रियंका जी का कार्यक्रम प्रारंभ हो रहा है। जो शंखनाद वो जो बजाने जा रही हैं वो बाराबंकी को चुना है, तो बाराबंकी का सौभाग्य है।
क्या हो गया? ठीक। तो विधानसभा चुनाव को लेकर जो तैयारियां हैं उस पर तमाम पार्टियां जुटी हुई हैं। ऐसे में कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस पार्टी इस बार शनिवार को प्रतिज्ञा यात्रा शुरू करने जा रही है। आपको बता दें कि इससे पहले अखिलेश यादव ने भी एक यात्रा शुरू की थी और इसके साथ ही शिवपाल सिंह यात्रा शिवपाल सिंह यादव ने भी परिवर्तन यात्रा को शुरू किया था और अब कांग्रेस की शनिवार को प्रतिज्ञा यात्रा शुरू होने जा रही है। कांग्रेस पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव और प्रदेश प्रभारी प्रियंका गांधी लगातार uttar pradesh में मौजूद हैं और लगातार पार्टी की रणनीतियों को लेकर आगे बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। तो ऐसे में अब प्रियंका गांधी शनिवार को बाराबंकी की जैदपुर विधानसभा क्षेत्र के हरख इंटर कॉलेज में प्रतिज्ञा यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। तो ये कांग्रेस की प्रतिज्ञा यात्रा जो है वो शनिवार से शुरू होने जा रही है, जो कि शुरू की जाएगी प्रियंका गांधी के हाथों। तो प्रियंका गांधी वाड्रा शनिवार को बाराबंकी की जैदपुर विधानसभा क्षेत्र के हरख इंटर कॉलेज में प्रतिज्ञा यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगी। साथ ही वो एक जनसभा को भी इस दौरान संबोधित करेंगी। तो बाराबंकी में शनिवार को प्रियंका गांधी एक जनसभा को भी संबोधित करेंगी और इसके साथ ही प्रतिज्ञा यात्रा जो कि कांग्रेस की एक नई रणनीति का हिस्सा है, तो प्रतिज्ञा यात्रा को भी प्रियंका गांधी हरी झंडी दिखाकर उसको रवाना करेंगे। इसके साथ ही बाराबंकी में शनिवार को प्रियंका गांधी जनसभा को भी संबोधित करेंगी। इस दौरान उनके साथ कांग्रेस के बड़े नेता भी मौजूद रहेंगे। तो बाराबंकी में प्रियंका गांधी की एक बड़ी जनसभा होने जा रही है जो कि शनिवार को यानी कि कल होगी और इसके साथ ही प्रतिज्ञा यात्रा को भी हरी झंडी दिखाकर प्रियंका गांधी रवाना करेंगी। तो इस बार आपको बता दें कि चुनावों को देखते हुए तमाम पार्टियां जो हैं वो अपनी अपनी रथ यात्राएं निकाल रही हैं, कोई परिवर्तन यात्रा निकाल रही है। तो ऐसे में अब प्रियंका गांधी जिस पार्टी को लीड कर रही हैं, कांग्रेस पार्टी, वो भी अपनी यात्रा निकालने जा रही है और इस यात्रा को नाम दिया है प्रतिज्ञा यात्रा। तो प्रियंका गांधी कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव, वो अब बाराबंकी में शनिवार को प्रतिज्ञा यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे और इसके साथ ही वो एक जनसभा को भी संबोधित करेंगी।
वहीं कांग्रेस मुख्यालय पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जहां शनिवार से शुरू होने वाली प्रतिज्ञा यात्रा को लेकर बातचीत की गई। बता दें कि शनिवार को वाराणसी से यह प्रतिज्ञा यात्रा शुरू की जाएगी, जिसका वाराणसी, चंदौली, सोनभद्र, सिधौली, मिर्जापुर, प्रयागराज, प्रतापगढ़, अमेठी, रायबरेली से पहले चरण का समापन होगा। वहीं दूसरे चरण में बाराबंकी, लखनऊ, उन्नाव, बांदा, हमीरपुर, जालौन, झांसी में यात्रा निकाली जाएगी, जबकि तीसरा चरण सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, रामपुर, बरेली, हाथरस, आगरा और मथुरा का होगा। तो आज लखनऊ में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं ने जानकारी दी है कि प्रतिज्ञा यात्रा किस किस चरण में किस किस जगहों पर पहुंचेगी। तो तीन चरणों की फिलहाल बात की गई है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की तस्वीरें हैं। लखनऊ में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मौजूद रहे और वरिष्ठ नेताओं ने निकलने वाली प्रतिज्ञा यात्रा को लेकर तमाम जानकारियां दी हैं। साथ ही उन्होंने बताया है कि प्रतिज्ञा यात्रा जो कि तीन अभी तीन चरणों की जानकारी दी गई है, तो तीन चरणों में कहां कहां पर जाएगी।
कांग्रेस पार्टी ने हमारी राष्ट्रीय महासचिव श्रीमती प्रियंका गांधी जी के नेतृत्व में ये निर्णय लिया गया कि पूरे uttar pradesh में प्रतिज्ञा प्रतिज्ञा यात्राएं निकाली जाएंगी। एक पश्चिम से सलमान खुर्शीद साहब और आचार्य प्रमोद कृष्ण जी के नेतृत्व में वो यात्रा निकल रही है। पूर्व में प्रमोद तिवारी जी और जावेद नदीम जावेद साहब उनके नेतृत्व में निकल रही है। और जो बाराबंकी से बुंदेलखंड जो जाएगी उस यात्रा में मैं हूँ और नसीमुद्दीन सिद्दीकी जी और प्रदीप आदित्य जैन वो हैं, वो निकलेंगे। उसके साथ साथ अन्य जो सदस्य भी हैं, तो एक यात्रा में लगभग बीस बीस पच्चीस के आसपास ये सीनियर लीडर्स हैं जो उस यात्रा में शामिल शामिल रहेंगे। उसके अलावा एक प्रतिज्ञा जो चालीस परसेंट महिलाओं की भागीदारी टिकट में रहेगी और स्मार्टफोन और इलेक्ट्रॉनिक स्कूटी के वितरण के बारे में एक एक ये बिंदु है, इसकी घोषणा हो चुकी है। छः अन्य प्रतिज्ञाएं उसकी घोषणा भी की जाएगी। वो उसके लिए कल बाराबंकी का जो जनसभा है उसकी प्रतीक्षा करनी पड़ेगी।
लगभग कितने जिलों से होकर ये यात्रा निकलेगी?
इसमें करीब पैंतीस जिले हैं, उनके वो कवर होंगे और बाकी विधानसभाएं में।
वहीं लखीमपुर खीरी के तराई में लगातार बारिश के बाद बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं, जिसके बाद पलिया विधायक रोमी साहनी बाढ़ पीड़ितों की मदद के लिए आगे आए। आपको बता दें, लगातार पलिया विधानसभा क्षेत्र के सैकड़ों गांव में विधायक जी रसोई लगवाकर बाढ़ पीड़ितों को लंच पैकेट की व्यवस्था और खाने की व्यवस्था कर रहे हैं। वहीं विधायक जी की इस पहल की लोग जमकर सराहना भी कर रहे हैं।
तो लखीमपुर से तस्वीरें देख सकते हैं जहां पर पलिया विधायक मदद के लिए अब आगे आ चुके हैं। तो पलिया विधायक जो है वो जमीन पर उतर चुके हैं और लोगों की मदद कर रहे हैं। आपको बता दें कि लखीमपुर में बाढ़ के कारण और बारिश के कारण लगातार हालात बदतर होते जा रहे थे, जिस बीच अब विधायक जी सामने आ चुके हैं और बाद विधायक जी लोगों के बीच जाकर लोगों की मदद कर रहे हैं। तो पलिया विधायक रोमी साहनी जो है वो बाढ़ पीड़ितों की मदद के लिए अब आगे आ चुके हैं। इसके साथ ही वो लोगों को लंच पैकेट भी बांट रहे हैं। बाढ़ राहत रसोई उनके द्वारा शुरू की गई है, जिसके बीच पलिया विधायक लोगों के बीच खाने के पैकेट बांटते हुए नजर आ रहे हैं। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, लखीमपुर से ये सीधी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, जहां पर रसोई लगवाकर बाढ़ पीड़ितों को लंच पैकेट बांटने की व्यवस्था और खाने की व्यवस्था जो है विधायक पलिया द्वारा की गई है। तो ये सीधी तस्वीर आप देख सकते हैं, जहां पर विधायक जो है लंच पैकेट और साथ ही साथ खाने की व्यवस्था जो है उनके द्वारा की गई है। तो बाढ़ पीड़ितों की मदद के लिए अब विधायक सामने आ चुके हैं। आपको बता दें कि लखीमपुर इस वक्त बारिश और बाढ़ के प्रकोप से जूझ रहा है, जिस बीच अब विधायक जो है सीधे जनता के बीच उतर चुके हैं और लगातार जनता की मदद कर रहे हैं। साथ ही साथ खाने की उनकी ओर से व्यवस्था की गई है, रसोई शुरू करवाई गई और साथ ही साथ खाने के और लंच के पैकेट भी विधायक द्वारा बांटे जा रहे हैं। तो ये सब तस्वीरें जो आप देख रहे हैं लखीमपुर से तस्वीरें हैं, जहां पर पलिया से जो विधायक हैं वो अब सीधे जनता के बीच जा चुके हैं। तो रोमी साहनी की ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, जहां पर वो लंच पैकेट और खाने की जो व्यवस्थाएं हैं वो बाढ़ पीड़ितों के लिए करवा रहे हैं। आपको बता दें कि लखीमपुर में लगातार बाढ़ और बारिश का प्रकोप देखने को मिल रहा है, जिसके चलते वहां की जनता त्रस्त है। ऐसे में लखीमपुर के पलिया विधायक रोमी साहनी अब लोगों के बीच पहुंच चुके हैं और लोगों के बीच खाने की व्यवस्था कर रहे हैं। साथ ही साथ लंच पैकेट और अन्य खाद्य सामग्रियों का भी वितरण करते हुए नजर आ रहे हैं। सिद्धार्थनगर जिले में सांसद जगदम्बिका पाल की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने बताया कि आगामी पच्चीस अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सिद्धार्थनगर जिले में आएंगे और उनकी ये यात्रा ऐतिहासिक रहेगी। वहीं पीएम के आगमन को लेकर जिस तरह का लोगों में उत्साह देखा गया, उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि इस दौरान तकरीबन ढाई लाख लोगों के आने की संभावना है। तो सिद्धार्थनगर में पीएम मोदी का दौरा होगा आज, ऐसा जानकारी देते हुए बताया गया। इस जानकारी को दिया है सांसद जगदम्बिका पाल ने। उन्होंने बताया कि पच्चीस अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सिद्धार्थनगर में आएंगे और साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि यह दौरा ऐतिहासिक होने वाला है। लोगों के बीच माहौल को देखते हुए ये कयास लगाए जा रहे हैं कि तकरीबन ढाई लाख लोगों की भीड़ भी देखने को मिल सकती है। तो पच्चीस अक्टूबर को सिद्धार्थनगर जाएंगे पीएम मोदी, ऐसा कहना है जगदम्बिका पाल का। सांसद है जगदम्बिका पाल, उन्होंने ये जानकारी दी है कि प्रधानमंत्री मोदी पच्चीस अक्टूबर को सिद्धार्थनगर आएंगे और उनका यह दौरा ऐतिहासिक होने वाला है।
ने युद्ध दिया, लेकिन हमने विश्व को गौतम बुद्ध दिया। तो ये शांति, करुणा, ममता, अहिंसा की धरती से पूरे विश्व में संदेश जाएगा। इस सिद्धार्थनगर के लोगों से मैं अपील करता हूं कि वो एक ऐतिहासिक क्षण होगा। पच्चीस अक्टूबर दिन सोमवार प्रातः नौ बजे इस मैदान में मुख्यालय के जो बी एस ए ऑफिस का ग्राउंड है, ऐसा यादगार हो कि जो आज हमारे इस जनपद को निश्चित तौर से वो उनका आगमन नहीं है, बल्कि आकांक्षा जनपद से अग्रणी जनपद की श्रेणी में प्रवेश करने का द्वार होगा।
वहीं uttar pradesh में अब चुनावी तैयारियां होने लगी हैं, जिसको लेकर राजनीतिक पार्टियां मतदाताओं में अपनी अपनी पैठ बनाने के लिए जोर शोर से लग गई हैं और इसलिए हर कोई नेता रैली यात्रा निकालकर जनता के बीच अपनी पहचान और अपनी पार्टी की नीतियों को लेकर जा रहा है। वहीं इसी को लेकर अब यूपी में अपनी पार्टी का दमखम दिखाने के लिए यूपी के दबंग नेता और जनसत्ता दल लोकतांत्रिक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया भी मैदान में उतर रहे हैं, जो कि अपनी जनसेवा यात्रा के जरिए यूपी में अपना दमखम दिखाने जा रहे हैं। तो जनसत्ता दल पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजा भैया भी अब चुनावी मैदान में उतर चुके हैं और इसको लेकर वो अपनी यात्रा शुरू करने जा रहे हैं, जिसके बीच वो अपनी पार्टी का दमखम यूपी की जनता के सामने दिखाने जा रहे हैं। तो राजा भैया चुनावी मैदान में उतर रहे हैं, वो अपनी जनसेवा यात्रा के जरिए यूपी में अपना दमखम दिखाने जा रहे हैं।
जो पार्टी है उसकी जो तैयारियां हैं वो पूरे जोर शोर पे हैं। सत्ताईस को आदरणीय माननीय कुंवर रघुराज प्रताप भैया जी आएंगे और हमारा सबसे पहला स्वागत चार हजार व्यक्तियों के साथ, करीब नब्बे गाड़ियां हैं, फोर व्हीलर, टोल पे फरे टोल पे होगा भैया जी का स्वागत। वहाँ से जैसे ही हम साथ हमारा काफिला रहेगा, फुल टाउनशिप के नीचे रहेगा स्वागत हमारा। और टाउनशिप से आगे हमारी जो मेला विंग महिला सभा से मीरा देवी जो जिलाध्यक्ष हैं वो अपना लेडीजों के साथ, करीब दो हज़ार लेडीजें हैं इनके साथ, वो अपना स्वागत करेंगी बैराज मोड़ से बिल्कुल सटीक।
क्या शहर में भी आपकी रैली जाएगी?
अभी हाल फिलहाल ये कि प्रदेशव्यापी दौरा है ये, इस दौरा के बाद फिर हमारे शहर में भी होंगी जो पार्टी गार्डन दादाजी की जो आदेश होंगे हमारे पास, उसी आदेशों के अनुसार कार्रवाई होगी।
और लोगों से अपील आपके माध्यम से और और भी तरह से हम लोग अपील कर रहे हैं कि जो शुभचिंतक हैं पार्टी के, छब्बीस तारीख को हमारे सत्ताईस तारीख को हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आ रहे हैं, भारी से भारी संख्या में आके पार्टी का उनका हौसला अफजाई करें। अभी तक जितनी यात्राएं, हमारी तीसरी यात्रा है, जो भी दो यात्राएं हुई उसमें उम्मीद से ज़्यादा हमें समर्थन मिला।
इस बार जो चुनावी मैदान में जिस तरह से आप उतरने जा रहे हैं, क्या मुद्दे रहेंगे आपके पास?
हमने आपसे कहा कि आज जो भी दल आते हैं वो किसी का विरोध करके आते हैं या इस उम्मीद में आते हैं कि अगली सरकार अच्छा काम ना करे और हम हमको चुन ले आदमी। हम इस विचारधारा के नहीं हैं, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी इस विचारधारा के नहीं है। वो जनसेवा जनसेवा यात्रा का मतलब नाम रखने से नहीं होता, विचारधारा है, नाम नहीं विचारधारा है। ये जो जनसेवा यात्रा है ये नाम नहीं है, विचारधारा है। जिस विचारधारा से वो पच्चीस साल सब समाज को लेके चल रहे हैं, उसी विचारधारा से आगे काम करने का काम करेंगे।
सब।
वहीं दर्शकों, हरदोई की शाहाबाद विधानसभा की बी जे पी विधायक रजनी तिवारी का महिलाओं को संकल्प दिलाते हुए एक वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो में उधनपुर गांव में हो रही रामलीला के मंच में बी जे पी विधायक ने गणेश की आरती को संशोधित किया है। विधायक रजनी तिवारी ने कहा कि लड़का हो या लड़की, हमारा ही अंश होता है, इसमें भेदभाव कैसा? हम महिलाएं किसी से याचना क्यों करती हैं कि हमें सशक्त बनाओ, हम पहले से ही बहुत सशक्त हैं। उन्होंने कहा कि हम आज अपनी बेटियों के लिए, अपनी बहुओं के लिए यह संकल्प करेंगी कि इनमें कोई भेदभाव नहीं होगा। अरे खबर है आगे, जहां पर हरदोई में विधायक रजनी तिवारी का एक वीडियो जो है वो वायरल हो रहा है, जिसमें वो महिलाओं को प्रेरित करती हुई और साथ ही संकल्प दिलाती हुई नजर आ रही हैं। तो रजनी तिवारी का ये वीडियो जो है वो आजकल सोशल मीडिया पर काफी ट्रेंड कर रहा है, जहां रजनी तिवारी कहती हुई नजर आ रही हैं कि लड़की हो या लड़का, हमारा ही अंश होता है, हमें भेदभाव कैसा, महिलाएं किसी से याचना क्यों करती हैं, हमें सशक्त बनाओ, हम तो पहले से ही सशक्त हैं। उन्होंने कहा कि हम आज अपनी बेटियों के लिए, अपनी बहुओं के लिए यह संकल्प करेंगे कि हम में कोई भेदभाव नहीं होगा। तो रजनी तिवारी का ये वीडियो है जो कि लगातार वायरल हो रहा है। विधायक हैं रजनी तिवारी, उन्होंने महिलाओं को लेकर कहा है कि महिलाओं को कोई याचना करने की जरूरत नहीं है, हम पहले से ही सशक्त हैं, महिलाओं और पुरुषों में भेदभाव कैसा, हम सभी तो एक ही अंश हैं। तो ऐसे में ये वीडियो जो है अब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। आगरा में एक सनसनीखेज मामला सामने आया है, जहां अधेड़ की गला काटकर बदमाशों ने हत्या कर दी, साथ ही व्यक्ति का शव घर के पीछे फेंक दिया। वहीं अब लोगों ने व्यक्ति का शव देखा तो उन्होंने फौरन इसकी सूचना पुलिस को दी। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने व्यक्ति के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। तो आगरा का यह पूरा मामला है, जहां पर शव का गला रेत कर उसकी हत्या करने के बाद शव को फेंक दिया गया। पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। तो यह आगरा का पूरा मामला है, जिसकी तस्वीरें भी आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, जहां पर एक व्यक्ति का गला रेत कर उसकी हत्या कर दी गई और साथ ही उसका जो शव था उसको घर के पीछे ही फेंक दिया गया। तो व्यक्ति का शव घर के पीछे फेंका गया था, उसकी हत्या करने के बाद <clears throat> गला काटकर हत्या की गई थी और शव को घर के पीछे ही फेंका गया था। तो आगरा से तस्वीर आप देख सकते हैं जहां पर पुलिस अब मामले की छानबीन में जुट गई है।
थाना अचनेरा में ये महोरा गांव में एक डेड बॉडी की सूचना एक सौ बारह का माध्यम से सूचना मिली थी। तुरंत सभी अधिकारी मौके पर पहुंचा, सी ओ एडिशनल एस पी हम स्वयं मौके पर आया। वो डेड बॉडी खेत में दिखाई पड़ा, वहाँ पे उसका गर्दन में निशान दिखाई पड़ी, शार्प एज वेपन में उनका गर्दन काटा है और उसका मोबाइल भी कुछ दूर पर मिली है। और घटनास्थल सुरक्षित हुए तुरंत हम डेड बॉडी का पंचायतनामा भरने के लिए और पी एम करने के लिए हॉस्पिटल के लिए भिजवा दिया और साथ साथ फील्ड यूनिट की टीम को सबको बुलाया। डॉग स्क्वाड और फील्ड यूनिट दोनों आया और डॉग स्क्वाड अभी ट्रैक कर रहा है, डॉग ट्रैकिंग डॉग ट्रैक कर रहा है। वो कुछ घटनास्थल पर कुछ मजबूत एविडेंस वगैरह मिले, उसके आधार पर ट्रैक करने की कोशिश कर प्रयास कर रहा है। और साथ साथ मैंने टीम गठित किया है एडिशनल एस पी वेस्ट और सी ओ अचनेरा का नेतृत्व में इस केस को जल्दी से जल्दी केस खुलासा करने के लिए टीम गठित कर दिया। हम लोग जल्दी से जल्दी केस खुलासा करके जो दोषी है उसको जल्दी से जल्दी से जल्दी उसका पकड़ के उसका सजा दिलवाए।
वहीं बलरामपुर के उच्च प्राथमिक विद्यालय में चोरों ने चोरी की वारदात को अंजाम दिया। बता दें कि चोर यहां से पंखा समेत कई सामान चुराकर फरार हो गए। वहीं इससे पहले भी जिले में कई चोरियां हो चुकी हैं, लेकिन पुलिस है कि मामले में कोई कार्रवाई नहीं कर रही। फिलहाल मामले में स्कूल के प्रधानाध्यापक ने पुलिस में शिकायत देकर मामले में न्याय की गुहार लगाई है। तो बलरामपुर से तस्वीरें देख सकते हैं जहां पर चोरों का आतंक लगातार जारी है। स्कूल से लगातार चोरी का जो सिलसिला है वो लगातार जारी है। चोरी का सिलसिला थमने को नजर नहीं आ रहा। तो स्कूल में चोरी कर एक बार फिर चोर फरार हो चुके हैं। इससे पहले भी जिले में कई चोरियां हो चुकी हैं, लेकिन पुलिस कार्रवाई करती हुई नजर नहीं आती, जिससे लोगों में रोष देखने को मिल रहा है। फिलहाल मामले में स्कूल के प्रधानाध्यापक ने पुलिस में शिकायत देकर मामले में न्याय की गुहार लगाई है। तो उच्च प्राथमिक विद्यालय है जहां पर चोरी हुई है और चोरी करने के बाद चोर फरार हो गए। फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।